Welcome to all of you, my name is Ankit Shrivastava. इस वीडियो में मैं VENTURIMETER के बारे में बताने वाला हूँ। तो VENTURIMETER का यूज़ हम कहाँ करते हैं? VENTURIMETER का हम यूज़ वहाँ करते हैं जहाँ पर हमें डिस्चार्ज या फ्लो रेट को मेज़र करना होता है। अब डिस्चार्ज क्या होता है? फ्लूइड कितना वॉल्यूम के साथ कितने सेकंड में निकल रहा है, मतलब मीटर क्यूब पर सेकंड, उसे कहते हैं डिस्चार्ज या flow rate, metre cube per second. ठीक है, तो फ्लो रेट या डिस्चार्ज को हम कैलकुलेट करते हैं। तो ये आप फिगर में VENTURIMETER का डायग्राम को देख सकते हैं। ठीक है, तो फिगर से आपको समझ में आ रहा होगा, ये है आपका VENTURIMETER। अब जो VENTURIMETER है उसमें हम लोग राइट साइड से लेफ्ट साइड जाते जाते देखते हैं क्या है। ठीक है, सबसे पहले आपका फ्लूइड यहाँ से एंटर करता है, आपका फ्लूइड यहाँ से एंटर करता है। तो जब फ्लूइड यहाँ से आपका एंटर करेगा तो ये फर्स्ट सेक्शन से होकर के जाएगा। ये आपका फर्स्ट सेक्शन है, ये आपका फर्स्ट सेक्शन है। तो फर्स्ट सेक्शन में फर्स्ट सेक्शन में आपका वेलोसिटी को मैं v1 कहूँगा, प्रेशर को मैं p1 कहूँगा, डेंसिटी को मैं रो वन कहूँगा। ठीक है, उस और वहां से एक मैनोमीटर कनेक्टेड है। ठीक है, अब जो ये फर्स्ट सेक्शन में जो आप ये वाला पोर्शन देख सकते हो, जो एक कोन की तरह है, जिसका एरिया सामने जाते जाते कम हो रहा है, जिसका एरिया सामने जाते जाते कम हो रहा है, ये वाला पोर्शन, इसे कहते हैं कन्वर्जिंग पोर्शन, कन्वर्जिंग। ठीक है, इसे कहते हैं कन्वर्जिंग। ठीक है, कन्वर्जिंग पोर्शन कहते हैं इसे। ठीक है, और उसके बाद उसके बाद जब आप और आगे जाते हो तो आप यहाँ पर देखते हो कि एक छोटा सा पोर्शन है जिसका एरिया सबसे कम है इस फिगर में। ठीक है, इसे कहते हैं throat, T H R O A T, throat. ठीक है, इसे थ्रोट कहते हैं। तो जो यू ट्यूब मैनोमीटर है इस थ्रोट से लेकर के फर्स्ट सेक्शन तक के कनेक्टेड है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अगर मैं इससे और आगे जाऊं, अगर मैं इससे और आगे जाऊं तो ये जो फिर से एक कोन आता है जिसका एरिया अब छोटे से बड़ा हो रहा है, इसे मैं कहूँगा डाइवर्जिंग। जो एरिया बड़े बड़े से छोटा हो रहा था ये वाला पोर्शन, इसे मैं कह रहा था कन्वर्जिंग और मैं इसे कहूँगा डाइवर्जिंग। ठीक है, तो चलिए अब डिस्कस करते हैं। और यहाँ V2 वाले टर्म में जो सेक्शन 2 है वहाँ पर आपका वेलोसिटी V2 कहलाएगा, प्रेशर P2 कहलाएगा और डेंसिटी रो टू कहलाएगा। ठीक है, अब इस मैनोमीटर में आप देख सकते हैं, मैनोमीटर में मैनोमीटर में आपके फ्लूइड किस तरह फील्ड है वो आप देख सकते हैं। आपका फ्लूइड यहाँ आपका फ्लूइड आपका फ्लूइड यहाँ पर फील्ड है, यहाँ पर फील्ड है। ठीक है, अब फ्लो को मेजर करने के लिए इसमें मरकरी भरा हुआ है जो कि मैं ग्रे कलर से शो कर रहा हूँ, ठीक है। और मरकरी का लेवल एच हाइट है, ठीक है। मरकरी ये ग्रे कलर से मैं जो जिस एरिया पे शो किया हूँ वो है आपका मरकरी, ठीक है। अब मरकरी यहाँ पर हैवियर फ्लूइड की तरह एक्ट कर रहा है, इसलिए मरकरी नीचे है। अगर मरकरी आपका लाइटर फ्लूइड की तरह एक्ट करता तो मरकरी ऊपर कहलाता, ठीक है। और इस पे जो भी आपका फ्लूइड बह रहा है वो है, ठीक है। तो सपोज जैसे वाटर है तो वाटर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, जिसका हमें फ्लो को मेजर करना है, है ना। तो ये था आपका VENTURIMETER. अब VENTURIMETER में, VENTURIMETER में आपको डिस्चार्ज कैलकुलेट करना होता है। तो डिस्चार्ज का फॉर्मूला हो जाएगा discharge equal to, discharge equal to, अब ये एक्चुअल डिस्चार्ज है ना, एसीटी लिख देता हूं मैं, ये है आपका actual discharge. Actual discharge, actual में कितना डिस्चार्ज होता है वो है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला है CD, CD means coefficient of discharge into A one, ठीक है, into A two into root two G H upon, upon root A one square minus A two square. तो ये वैल्यू है आपकी एक्चुअल डिस्चार्ज की। तो आपको फॉर्मूला में अगर आपको एक्चुअल डिस्चार्ज फाइंड करने के लिए कहता है, ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन में एक्चुअल डिस्चार्ज फाइंड करने के लिए कहता है तो आपको बिना सोचे समझे इस फॉर्मूला को लिख लेना है, ठीक है, इस फॉर्मूला को लिख लेना है। फिर आपको ये देखना है कि इसमें आपके पास किसकी वैल्यू है, किसकी वैल्यू नहीं है, उसके हिसाब से आपको आगे प्रोसीड करना होगा। अब जो कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज की वैल्यू है, कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज मतलब कि ये कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज ये आपका हमेशा वन से कम होगा, कुछ केसेस में इसकी वैल्यू 0.98 ली जाती है, ठीक है। और जो A1 है और A2 है वो क्या है, A1 है आपका फर्स्ट सेक्शन का एरिया, A2 है आपका सेकंड सेक्शन का एरिया, ठीक है। रूट टू जी एच, जहां पर H है आपका हाइट, कितने हाइट पे आपका मरकरी फील्ड है, ठीक है। आपका फ्लूइड का फ्लो जितना हाई रहेगा, यहाँ पर मरकरी की भी हाइट उतनी ही ऊपर जाएगी। मरकरी की हाइट जितनी ऊपर जाएगी उसका कहने का यह मतलब है कि फ्लो रेट भी आपका ज़्यादा है, ठीक है। मतलब इनलेट से आपका फ्लो रेट बहुत ज़्यादा आ रहा है और आउटलेट में भी उतना ही फ्लो रेट आपका एग्जिट करेगा, ठीक है।
और तो ये आपको एक्चुअल डिस्चार्ज का फॉर्मूला समझ में आ गया होगा। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ और बता रहा हूँ आपको, जैसा कि मैं आपको एक लेक्चर में बता चुका हूँ कि आपके पास थ्योरेटिकल वेलोसिटी भी होती है और एक्चुअल वेलोसिटी भी होती है। एक्चुअल वर्ड जहाँ पर आ गया वो डायरेक्टली प्रैक्टिकल लाइफ से आपको रिलेट करके कह रहा है, और जहाँ पर थ्योरेटिकल वर्ड आ गया वो आपको ये कह रहा है कि जो आप फॉर्मूला से कैलकुलेट करते हो वाली वैल्यू है। तो जैसा कि आपके पास एक्चुअल डिस्चार्ज का फॉर्मूला तो ये हो गया, ठीक है। अगर आपको थ्योरेटिकल डिस्चार्ज कैलकुलेट करना हो, कुछ केसेस में आपको क्वेश्चन में थ्योरेटिकल डिस्चार्ज की वैल्यू दी हुई होगी, तो वो किसकी वैल्यू दी हुई होगी? ये वाला जो टर्म मैं अलग कर रहा हूँ, सीडी को छोड़ करके, सीडी को छोड़ करके जितने टर्म हैं, A one into A two root two G H upon A one square minus A two square, ये पूरे टर्म आपके कहलाते हैं, ये पूरे टर्म आपके कहलाते हैं थ्योरेटिकल डिस्चार्ज। ये पूरे टर्म आपके कहलाते हैं थ्योरेटिकल डिस्चार्ज। तो अगर थ्योरेटिकल डिस्चार्ज से आपका कोई फॉर्मूला पूछे तो आप क्या बताओगे? A one into A two root two G H upon root A one square minus A two square. और अगर आप इस थ्योरेटिकल डिस्चार्ज पे अगर आप कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज का मल्टीप्लाई कर दे तो आपको किसकी वैल्यू मिल जाएगी? एक्चुअल डिस्चार्ज की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। आपको एक्चुअल डिस्चार्ज की वैल्यू मिल जाएगी, है ना। <clears throat> पर यहाँ पर एक चीज आपको ध्यान में रखना है, एक चीज आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पर x है, ठीक है, यहाँ पर x है। एक चीज मैं आपको बताना भूल गया था, यहाँ पर है आपका x, यहाँ पर है आपका x, h नहीं है, x है वहां पर, ठीक है, वहां पर है आपका x। तो आपको यहाँ पर h की वैल्यू पुटअप करनी है, तो उसके लिए आपको h की वैल्यू पहले फाइंड आउट करनी होगी। तो h की वैल्यू आप कैसे फाइंड आउट करोगे, क्योंकि यहाँ पर आपकी वैल्यू दी हुई है x की, जो मरकरी की जो हाइट है वो x से शो करेगा, ठीक है। तो आपको किसकी वैल्यू निकालनी है इसके थ्रू, h की। तो उसका भी एक बहुत छोटा सा फॉर्मूला है, उसका भी एक बहुत छोटा सा फॉर्मूला है, उसका भी बहुत छोटा सा फॉर्मूला है, उसे भी करके दिखाई देता हूँ। हम्म, तो इस केस में जो इस टाइप का मैनोमीटर लगा है, यूट्यूब मैनोमीटर, डिफरेंशियल मैनोमीटर यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। तो ये मैनोमीटर नीचे की तरफ लगा हुआ है इसलिए डिफरेंशियल मैनोमीटर है। अगर ये मैनोमीटर कुछ इस प्रकार से लगा रहता, उल्टा लगा रहता, अगर ये मैनोमीटर उल्टा लगा रहता तो मैं इसे कहता इन्वर्टेड मैनोमीटर। तो दोनों केस में आपका फॉर्मूला अलग-अलग है, ठीक है। तो अभी मैनोमीटर आपका लगा है नीचे की तरफ, ठीक है। तो इस केस में h का क्या फॉर्मूला हो जाता है, इस केस में h का क्या फॉर्मूला हो जाता है, इस केस में अगर आपका मरकरी यूज हो रहा है तो h का फॉर्मूला हो जाता है आपका x, x क्या है, मरकरी की हाइट है, ब्रैकेट में S M, S M मतलब specific gravity of mercury divided by S F, S F का मतलब है स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ फ्लूइड। अब वो फ्लूइड कुछ भी हो सकता है, जो फ्लूइड आपका फ्लो कर रहा है, जिसको आपको कैलकुलेट करना है वो वाला फ्लूइड। अगर आप वाटर का कैलकुलेट करना चाहते हो तो specific gravity of water which is one minus one, ठीक है। ये आपका h का फॉर्मूला, यहाँ से आप h की वैल्यू को निकाल सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर एक बहुत जरूरी चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये कब के केस में था, ये कब के केस में था, जब आपके पास डिफरेंशियल मैनोमीटर है, जब आपके पास डिफरेंशियल मैनोमीटर है जो कि नीचे की तरफ होता है, जो कि नीचे की तरफ होता है ऐसा, है ना, कुछ ऐसा होता है, और यहाँ पर आपका मरकरी भरा रहता है, यहाँ पर आपका मरकरी भरा रहता है, और इसके ऊपर में दूसरा कोई फ्लूइड रहता है जिसका आपको फ्लो कैलकुलेट करना रहता है, ठीक है। और यहाँ पर वैल्यू x रहती है, यहाँ पर वैल्यू x रहती है। ये तब के केस में जब डिफरेंशियल मैनोमीटर यूज हो रहा है, ठीक है। अब कहीं VENTURIMETER में अगर आपका इन्वर्टेड या रिवर्स वाला मैनोमीटर आपका फिट है, इन्वर्टेड मैनोमीटर या रिवर्स मैनोमीटर आपका फिट है, जो कि इस टाइप का दिखता है, मतलब जस्ट मैं इसे उल्टा बना दूं, अगर जस्ट मैं अगर इसे उल्टा बना दूं कुछ इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पर केस दूसरा हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। इस केस में हैवियर लिक्विड हमारा कहला जाएगा मरकरी, ठीक, सॉरी, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर हमारा मरकरी क्यों था नीचे, यहाँ पर मरकरी हमारा इसलिए नीचे था क्योंकि यहाँ पर मरकरी हमारा हैवियर है। अगर कहीं मरकरी हमारा लाइटर हुआ तो हमारा मरकरी यहाँ पर भर जाएगा, हमारा मरकरी यहाँ पर भर जाएगा ऐसा, और x आ जाएगा आपका यहाँ पर। आ रहा बात समझ में? अगर आप मैनोमीटर को उल्टा पलट दो तो, तो इस केस में आपका फॉर्मूला कुछ दूसरा बन जाएगा। इस केस में आपका फॉर्मूला बन जाएगा h equal to x one minus one minus S S L upon S F. अब यहाँ पर मैं एस एल क्यों लिख रहा हूँ, अब यहाँ पर मैं एस एल क्यों लिख रहा हूँ, मरकरी क्यों नहीं लिख रहा? क्योंकि आपका जो इन्वर्टेड मैनोमीटर है जिसे हम उल्टा कर दिए, ये यहाँ पर तभी लगेगा जब आप इसके अंदर में लाइटर लिक्विड को यूज कर रहे हो। अगर आप लाइटर लिक्विड को यूज कर रहे हो तो मैं उसे एस एल लिखूंगा, ठीक है। तो अगर मेरा मैनोमीटर, अगर मेरा मैनोमीटर कुछ इस टाइप का है, डिफरेंशियल टाइप मैनोमीटर है, तो मैं एच का ये वाला फार्मूला यूज करूंगा। अगर मैनोमीटर मेरा उल्टा है तो मैं एच का ये वाला फार्मूला यूज करूंगा। पूरी वैल्यू को जब मैं इस एक्चुअल डिस्चार्ज के फार्मूले में पुट कर दूं तो मुझे मिल जाएगा VENTURIMETER का डिस्चार्ज। तो ये था VENTURIMETER। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।